तीन iPhone look alike Android smartphone जो आपको बजट के अंदर मिलेगा और iPhone 13 और iPhone 13 pro max की याद दिला सकता है। और बजट ऐसा वैसा नहीं है दोस्तों, बहुत ही लो बजट Android smartphone जो कि आईफोन की तरह दिखता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में आईफोन लुक अलाइक तीन Android smartphone जो कि L E T V Y one Pro, Gionee G thirteen Pro और oukitel C21 Pro होने वाले हैं, उसका सभी डिटेल्स जानते हैं। तो दोस्तों वीडियो इंटरेस्टिंग होगा, रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो के साथ अंत तक जुड़े हैं। चैनल पर अगर चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आप जानते हैं लाइक से ही मोटिवेशन मिलता है।
तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों, आईफोन लुक अलाइक ये तीनों Android smartphone आपको iPhone 13 और iPhone 13 pro max की याद दिलाएगा। लुक और ओवरव्यू आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। पहले है दोस्तों L E T V Y one Pro का लुक और overview, Gionee G13 Pro अब आपके स्क्रीन के ऊपर है। अब दोस्तों oukitel C21 Pro आपके स्क्रीन के ऊपर हाजिर है।
अब दोस्तों मैं जानता हूँ सिर्फ लुक और ओवरव्यू किसी भी स्मार्टफोन के सभी एंगल को अनवेल नहीं करता है। तो चलिए डीप डिटेल्स जानते हैं L E T V Y one Pro, Gionee G thirteen Pro और oukitel C21 Pro का। तो first of all colour option की बात कर लेते हैं। L E T V Y one Pro में आपको चार कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा, Gionee G13 Pro में आपको चार कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा, oukitel C21 Pro में दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ तीन कलर ऑप्शन दिया जाएगा। अगर बॉडी टाइप की बात करें तो दोस्तों ये आपको प्लास्टिक बिल्ड के साथ मिलेगा, आपको रेयर और फ्रंट दोस्तों ग्लास फिनिश के साथ दिया जाएगा। तीनों स्मार्टफोन के वेट डिटेल्स आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। अब दोस्तों एक स्मार्टफोन को प्रोसेसर के अराउंड ही डिजाइन किया जाता है, तो प्रोसेसर ही बता पाता है एक स्मार्टफोन कितना एफिशिएंसी रखता है। तो चलिए यहाँ जानते हैं L E T V Y one Pro में और Gionee G13 Pro में किस तरह का प्रोसेसर दिया गया है। दोस्तों यहाँ L E T V Y one Pro और Gionee G13 Pro में आपको एक ही तरह का प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि Unisoc Tiger T three one zero का होने वाले हैं। क्वाड कोर प्रोसेसर है दोस्तों, 12 नैनोमीटर आर्किटेक्चर के ऊपर डिपेंडेंट है। On the other hand Oukitel C21 Pro में दोस्तों आपको एक बेहतर प्रोसेसर दिया जाएगा, हीलियो पी ट्वेंटी टू। ये एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। यहाँ दोस्तों आपको कुछ एफिशिएंसी देखने को मिलेगा। अब तीनों स्मार्टफोन है तो बजट कैटेगरी स्मार्टफोन, सिर्फ आईफोन को कॉपी किया गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ ऑपरेटिंग सिस्टम आपको बेहतर मिल रहा है, specially L E T V Y one Pro और oukitel C21 Pro में। यहाँ दोस्तों आपको एंड्रॉयड 11 का सपोर्टेबिलिटी दिया गया है। Gionee G13 Pro में दोस्तों आपको हार्मोनी ओएस का सपोर्ट दिया गया है। अब दोस्तों अगर बात करें तीनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले डिटेल्स की, तो दोस्तों यहाँ आपको लगभग एक ही तरह का डिस्प्ले साइज मिलने वाले हैं। स्पेशली दोस्तों L E T V Y one Pro में आपको 6.50 इंचेस का डिस्प्ले दिया जाएगा, जो कि टाइप में एलसीडी टाइप होने वाले हैं। रेजोल्यूशन आपको एच डी प्लस का सपोर्ट दिया गया है। Gionee G13 Pro में दोस्तों आपको I P S L C D type panel देखने को मिलेगा, साइज होने वाले 6.26 इंचेस। ये भी दोस्तों एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ लॉन्च हुआ है। oukitel C21 Pro में दोस्तों आपको I P S T F T panel देखने को मिलेगा, साइज दोस्तों 6.39 इंच का होने वाले हैं। यह भी दोस्तों आपको एच डी प्लस रेजोल्यूशन का सपोर्ट दिया गया है। अब दोस्तों ये point letv Y1 Pro, Gionee G13 Pro और oukitel C21 Pro को कुछ हद तक iPhone 13 Pro या iPhone 13 Pro Max की तरह दिखने में हेल्प करता है। हाँ दोस्तों, मैं कैमरा की बात कर रहा हूँ। तो या दोस्तों letv Y1 Pro में आपको कैमरा सेटअप रेयर में डुअल दिया जाएगा। या दोस्तों मेन शूटर 8 मेगापिक्सल का होने वाले हैं। या आपको और एक सेंसर दिया जाएगा। फिलहाल सेंसर डिटेल्स एनोनिमस रखा गया है। फ्रंट में दोस्तों आपको 5 मेगापिक्सल का शूटर दिया जाएगा। ये सेंसर दोस्तों आपको iPhone 13 नॉच के अंदर मिलने वाले हैं। Gionee G13 Pro का हाल भी कुछ इसी तरह का है दोस्तों, लेकिन कैमरा सेंसर आपको थोड़ा सा अपडेटेड मिलने वाले हैं। रेयर शूटर आपको डुअल मिलने वाले हैं। मेन शूटर दोस्तों 13 मेगापिक्सल का होने वाले हैं। उसी के साथ साथ एक वाइड एंगल लेंस आपको 2 मेगापिक्सल का रेयर में देखने को मिलेगा। रेयर फ्लैश भी आपको दिया गया है। फ्रंट शूटर वही iPhone 13 नॉच के अंदर आपको दिया गया है जो कि 5 मेगापिक्सल का होने वाले हैं। अब दोस्तों oukitel C21 Pro का जो कैमरा सेटअप होने वाले हैं ये आपको iPhone 13 Pro Max की याद दिलाएगा। रेयर में दोस्तों आपको ट्रिपल रेयर सेटअप मिल रहा है। यहाँ दोस्तों 21 मेगापिक्सल का मेन शूटर दिया जाएगा, उसी के साथ साथ 2 और 0.3 मेगापिक्सल का और एक सेंसर दिया गया है। यहाँ दोस्तों जो मेन शूटर यूज किया गया है ये सोनी का सेंसर है दोस्तों। अगर फ्रंट शूटर की बात करें तो दोस्तों यहाँ आपको 8 मेगापिक्सल का एक सेंसर देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ दोस्तों बताने वाला पॉइंट है यहाँ आपको iPhone 13 का नॉच देखने को नहीं मिल रहा होगा। अब दोस्तों तीनों iPhone look alike Android smartphone में जो आपको रैम ऑप्शन मिलने वाला है फोर जीबी का दिया जाएगा। letv Y1 Pro में आपको इंटरनल स्टोरेज या ऑनबोर्ड स्टोरेज जो दिया जाएगा थर्टी टू जीबी का होने वाले हैं, एक्सपेंड कर पाएंगे। Gionee G13 Pro में भी दोस्तों कुछ हाल इसी तरह का है, four G B thirty two G B का ऑप्शन आपको मिल रहा है। यहाँ दोस्तों आपको एक्सपेंडेबल ऑप्शन नहीं दिया गया है ऑनबोर्ड स्टोरेज को। अगर oukitel C21 Pro की बात करें तो दोस्तों यहाँ आपको रैम ऑप्शन फोर जीबी का दिया जाएगा, ऑनबोर्ड स्टोरेज आपको सिक्सटी फोर जीबी का दिया जाएगा, इसको आप एक्सपेंड कर पाएंगे। अब दोस्तों बैटरी डिटेल्स की बारी, तो यहाँ letv Y1 Pro और oukitel C21 Pro में आपको लगभग एक ही तरह का बैटरी सेटअप देखने को मिलेगा। 4000 मिली एम्स का बैटरी आपको दिया जाएगा letv Y1 Pro और oukitel C21 Pro में। दोनों में ही दोस्तों आपको USB-C type charging port दिया जाएगा। Gionee G13 Pro में आपको कंपैरेटिवली बैटरी आपको कम मिल रहा है three five double zero M H का। यहाँ भी दोस्तों आप USB-C type charging port को यूज कर पाएंगे। अब दोस्तों वीडियो अंत होने की कगार पे है, लेकिन ऐसे भी कुछ फीचर डिटेल्स हैं जो कि बताने लायक हैं। letv Y1 Pro और Gionee G13 Pro में आपको फेस अनलॉकिंग ऑप्शन मिलेगा। यहाँ आपको कोई रेयर या साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दिया गया है। ऑन द अदर हैंड दोस्तों oukitel C21 Pro में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट दिया जा रहा है। इस प्राइस पॉइंट पे साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट दोस्तों रियली एक अप्रिशिएटेबल मूव है। और भी कुछ फीचर है दोस्तों जो ये तीनों iPhone 13 look alike Android smartphone में आपको नहीं मिलेगा, जैसे कि एफएम का सपोर्ट आपको इस तीनों Android Smartphone में नहीं दिया जाएगा। एनएफसी भी दोस्तों आप यहाँ यूज नहीं कर पाएंगे। उसी के साथ साथ दोस्तों letv Y1 Pro में आपको 5 सेंसर का सपोर्ट दिया जाएगा, Gionee G13 Pro में आपको 2 सेंसर का सपोर्ट दिया जाएगा, Oukitel C21 Pro में आपको सिर्फ और सिर्फ 4 सेंसर यानी 4 सेंसर का सपोर्ट दिया जाएगा। अब दोस्तों तीनों स्मार्टफोन के प्राइस डिटेल्स आपके स्क्रीन के ऊपर हाजिर है। अगर इंडिया अवेलेबिलिटी की बात करें तो दोस्तों फिलहाल ये तीनों स्मार्टफोन आपको इंडिया में देखने को नहीं मिलेगा। अली एक्सप्रेस जैसे वेबसाइट को यूज करके आपको चाइना से ये तीनों स्मार्टफोन मंगाना पड़ेगा।
तो ये सभी थे दोस्तों तीन iPhone look alike Android smartphone LeTV Y1 Pro, Gionee G13 Pro और Oukitel C21 Pro के वो सभी डिटेल्स जो आप खरीदने से पहले जानना चाहते थे। होवे सारे बताए गए इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल और हेल्पफुल साबित हुआ होगा। अगर है तो किसी सोशल प्लेटफॉर्म में इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए बहुत होगा बकबक, वीडियो को यहीं पे कंक्लूड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में इसी तरह का इन्फॉर्मेशन लेके।